Gyanyagya में आपका स्वागत है। Gyanyagya की नई वीडियोस की जानकारी के लिए वीडियो के नाम के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन की सहायता से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो उसे लाइक करें और उसे अन्य लोगों के साथ शेयर करें। Windows 10 के इस अध्याय में आज आप जानेंगे Lock Screen के बारे में, जिसके अंतर्गत हम आपको बताएँगे स्लाइड शो ऑप्शन का उपयोग करना और स्क्रीन सेवर ऑप्शन का उपयोग करना। इसके पहले वाली video how to change desktop background में हमने डेस्कटॉप का बैकग्राउंड चेंज करना बताया था। इस वीडियो में हम आपको Lock Screen के बारे में बता रहे हैं, जिसकी प्रोसेस बैकग्राउंड ऑप्शन की प्रोसेस से मिलती जुलती है। जब हम कुछ देर के लिए सिस्टम पर काम करना बंद कर देते हैं, यानी न तो हम माउस यूज करते हैं न ही कीबोर्ड, तो Windows 10 में पिक्चर या वॉलपेपर दिखाई देता है। ये देखिए, हमने थोड़ी देर तक सिस्टम पर कोई काम नहीं किया था, तो अब ये पिक्चर आ गई है। अब यदि आप चाहते हैं कि यहाँ एक ही पिक्चर के बजाय अलग-अलग पिक्चर्स दिखती रहें, मतलब स्लाइड शो चलने लगे, तो उसके लिए सबसे पहले इस पिक्चर पर क्लिक करें और अब साइन इन पर क्लिक करें। अब हमारी स्क्रीन नॉर्मल हो गई है। अब हम डेस्कटॉप पर किसी भी खाली जगह पर राइट क्लिक करेंगे, यहाँ से पर्सनलाइज में जाएँगे। अब यहाँ लेफ्ट साइड से हम Lock Screen का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अभी जो पिक्चर थी उसे बदलकर अगर आप कोई दूसरी पिक्चर चाहते हैं तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं, लेकिन यदि आप चाहते हैं कि अलग-अलग पिक्चर्स दिखाई देती रहें तो उसके लिए यहाँ से स्लाइड शो का ऑप्शन चुनें। अब जिस भी फोल्डर में पिक्चर्स या वॉलपेपर रखे हों उसे सिलेक्ट करना होगा। उसके लिए ऐड फोल्डर पर क्लिक करें। जिस भी लोकेशन पर फोल्डर रखा हो वहाँ जाकर उस फोल्डर को सिलेक्ट करें। अब चूज दिस फोल्डर पर क्लिक करें। ये यहाँ पर फोल्डर अपलोड हो गया है। अब यहाँ पर एडवांस्ड स्लाइड शो सेटिंग्स भी दी हुई हैं, इस पर क्लिक करते हैं। यदि आप अपने पीसी के कैमरा रोल फोल्डर के पिक्चर्स या वन ड्राइव के पिक्चर्स भी स्लाइड शो में देखना चाहते हैं तो पहले वाले ऑप्शन को ऑन करें। ऑन करने के लिए यहाँ पर क्लिक करें।
हम अभी इसको ऑफ ही रहने देते हैं। यदि आप चाहते हैं कि स्लाइड शो में बस वो ही पिक्चर्स दिखें जो स्क्रीन पर फिट हो रही हो, तो दूसरे वाले ऑप्शन को ऑन करें। और यदि आप चाहते हैं कि जब आपका पीसी इनएक्टिव हो तो पीसी टर्न ऑफ होने के बजाय स्क्रीन लॉक हो जाए, तो तीसरे ऑप्शन को ऑन करें। यहाँ पर यह पहले से ही ऑन है। कई बार हम चाहते हैं कि हम सिस्टम को किसी काम से चालू ही छोड़ जाएं और काम होते ही वो अपने आप स्लीप मोड में चला जाए। उदाहरण के लिए हमने कोई फाइल डाउनलोड में लगा रखी है और हमको पता है कि वो फाइल यहाँ पर ये जो टाइम दिए हैं इतने टाइम में डाउनलोड हो जाएगी, तो यहाँ से हम वो टाइम चुन लेंगे और उतने टाइम के बाद स्क्रीन टर्न ऑफ हो जाएगी और सिस्टम अपने आप स्लीप मोड में चला जाएगा। पर यहाँ पर हम अभी डोंट टर्न ऑफ का ऑप्शन ही रहने दे रहे हैं। जब हम सिस्टम पर काम न कर रहे हों तो कितनी देर में स्क्रीन पर स्लाइड शो शुरू हो, वो टाइम सेट करने के लिए नीचे स्क्रीन टाइम आउट सेटिंग का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करें। अब जो भी टाइम आप देना चाहते हैं वो यहाँ पर दे सकते हैं। यहाँ पर हम एक मिनट वाला टाइम ही सेट रहने देते हैं और अब एक मिनट के बाद अपने आप स्लाइड शो शुरू हो जाएगा। ये देखिए, स्लाइड शो शुरू हो गया है। हमने एक मिनट तक कोई काम नहीं किया था कंप्यूटर पर, तो अपने आप ये स्लाइड शो स्टार्ट हो गया। इसमें पिक्चर्स चेंज होती जा रही हैं। अब हम दोबारा डेस्कटॉप पर चलते हैं। अब यदि आप पिक्चर की बजाय कोई और स्क्रीन सेवर चाहते हैं तो उसके लिए डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करके पर्सनलाइज में जाएं, यहाँ पर लॉक स्क्रीन में जाएं और अब ये नीचे जो ऑप्शन है स्क्रीन सेवर सेटिंग्स, इस पर क्लिक करें। अब यहाँ पर स्क्रीन सेवर के लिए ऑप्शंस दिए हुए हैं, इस एरो पर क्लिक करें। अभी नन चुना हुआ है इसलिए कुछ भी नहीं आ रहा है। और नीचे ये अलग-अलग तरह के ऑप्शन हैं। पहला है थ्री डी टेक्स्ट। अगर आप चाहते हैं कि स्क्रीन पर थ्री डी टेक्स्ट चलता रहे तो इसको चुन लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो किस तरह से दिखाई देगा। आप अगर प्रीव्यू देखना चाहें तो प्रीव्यू पर क्लिक करें।
ये देखिए यहाँ पर इस तरह से Windows 10 लिखा हुआ है और ये स्क्रीन पर इस तरह चलता रहेगा। अगर आप इस टेक्स्ट को बदलना चाहते हैं, आप चाहते हैं Windows 10 की बजाय कुछ और यहाँ पर लिखा हुआ आए, तो उसके लिए भी आप सेटिंग कर सकते हैं। उसके लिए वापस स्क्रीन पर क्लिक करें और सेटिंग्स में जाएं। अब यहाँ पर जो भी टेक्स्ट आप वहाँ चाहते हैं वो टेक्स्ट यहाँ टाइप कर दें और बाकी की सेटिंग भी आप यहाँ से कर सकते हैं, जैसे आप फॉन्ट चुन सकते हैं, रोटेशन टाइप कैसा हो वो चुन सकते हैं। इसके अलावा आप रेजोल्यूशन चेंज कर सकते हैं, साइज चेंज कर सकते हैं, रोटेशन स्पीड चेंज कर सकते हैं, सरफेस स्टाइल भी आप यहाँ पर से चेंज कर सकते हैं और सारी सेटिंग्स हो जाने के बाद ओके पर क्लिक कर दें। और ये अब प्रीव्यू में आप देख सकते हैं, ये Windows 10 की बजाय जो टेक्स्ट हमने दिया था वो यहाँ पर अब लिखा हुआ आ रहा है। इसी तरह से आप दूसरे स्क्रीन सेवर्स भी चुन सकते हैं, जैसे बबल्स हैं, इसमें ये स्क्रीन पर इस तरह से आपको बबल्स आते हुए नजर आएंगे। मिस्टिफाई अगर आप चुनते हैं तो ये इस तरह की आकृतियां आपको स्क्रीन पर दिखाई देंगी। इसमें से जो भी आप चुनना चाहें वो चुन सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको टाइम चुनना है कि कितने समय बाद आप स्क्रीन सेवर चाहते हैं, वो समय आप यहाँ पर चुन लें। ये जो समय है वो मिनट्स में दिया हुआ है। ये सारी सेटिंग करने के बाद आप ओके कर दें। जो समय आपने सेट किया है उसके बाद आपके स्क्रीन पर स्क्रीन सेवर चालू हो जाएगा। एक बात का ध्यान रखें कि स्क्रीन सेवर ऑप्शन चूज करने के बाद पिक्चर वाला ऑप्शन नहीं चलेगा। आप इन दोनों में से एक ही ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर स्क्रीन सेवर आ गया है।
यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो YouTube पर इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस विषय से संबंधित हमारी अन्य वीडियोस देखने के लिए नीचे दी गई लिंक पर क्लिक करें।